कल रात को एक बहुत ही ट्राजिक इंसिडिंट हुआ हमें फोन आया कि बहुत तेज बारिश होने की वज़े से एक मा के बच्चे पानी में डूब गए जिस जगे उसने बच्चे दिये थे वो पूरी जगा पानी से भर गई जब तक हम पहुचे तब तक दो बच्चे मर चुके थे दो बच्चे मा अपने पास उठा कर लिया आई और वो वहां से उठने को तयानी थे वो इतनी डर गई थी कि इसको हाथ लगाते थे तो वो काट रही थी मतलब मा का दिल देखे कि वो फूरा अपने शरीर से अपने बच्चो को ढखके बैठी थी उसके उपर तेज बारिश गिर रही थी पर वहां उस जगे से नहीं हिल रही थी क्योंकि उसको और कोई रस्ता नहीं दिख रह था अपने बच्चो को बारिश से बचाने के लिए आखिरकार हमने मा को उसी जगे पर प्लास्टिक और कटों से ढख दिया ताकि वह बारिश और ठान से बच्ची रहे उसको अच्छे से खाना खिला दिया दूसरे दिन जब हम सुबह गए तो जो मा रात में कात ली थी उसको इतना बरोसा आगया कि वह बच्चे में पास शोड़के चली गे जब देखा तो पता चला उन दो बच्चों में से भी एक बच्चा नहीं बच्च पाया इस बच्चे के लिए आस-पास के परोसियों से मदद लेके हमने एक छोटा सा गर बना दिया है चोटा बिस्तर रखा है जिसके अंदर मा अपने बच्चे के साथ बैच सकती है और क्योंकि घरों के सामने है तो लोग उस पर अच्छे से नजर रख सकते हैं अगर कोई भी तकलीफ हो तो वह में फिर से फोन कर सकते हैं